अरे वा, देखो दोस्तों, जादूई कमरा, चलो चलते हैं मज़ा आएगा वा, कितना सुन्दर कमरा है ये दोस्तों, ये देखो, इस शीशे में मेरी टांगें कितनी लंबी दिख रही है अरे हाँ गपी, मेरी टांगें भी कितनी लंबी दिख रही है तो इसी बात पर तुम दोनों अपनी लंबी लंबी टांगों से डांस करके दिखाओ कोई यहाँ आँप नाचे नाचे, कोई यहाँ आँप दोड़े-दोड़े, कोई यहाँ आँप चले-चले दोस्तों यह देखो, इस शीशे में मेरा पेट कितना चपता लग रहा है तुम इतना क्यों हस रही हो चुटकी? हमें भी बताओ हाँ हाँ, मुझे भी बताओ चुटकी इधर आओ और देखो, मेरे हाथ कितने लंबे लग रहे है इतने लंबे हाथ देखकर मुझे हसी आगई चुटकी, तुम्हारे हाथ और उंगलिया तो सच में बहुत लंबे दिख रहे है हाँ, इन लंबे लंबे हाथों से मैं पेड़ पर से स्वादिश्ट मीठे मीठे आम भी तोड़ कर खा सकती हूँ मुझे भी खाने है स्वादिश्ट आम, कहां है, कहां है ओ हो टिंकू, आम कहीं नहीं है कितना मज़ा रहा है, चलो आगे देखते है जादूई है ये कमरा, जादूई है इसका काम देख देख कर शीशे में खुद को हो रहे है हम सब हैरान दोस्तों, ये क्या, यहां मेरा जहरत कितना चोटा लग रहा है मैं इस शीशे में देख सकती हूँ, अपनी दो आखे, एक नाख, दो काद और और एक चोटा सा मूँ, जिससे तुम खा सकती हो मीठे मीठे जामून बाल मेरे शीशे में देखो तो लगते हैं कितने लंबे दोस्तों, देखो तो यह शीशा कितना अजब का जब दिखाए गप्पी के बाल चुटकी से भी लंबे तो बच्चों, कैसा लगा यह जादोई कमरा? बहुत बढ़िया दादा जी हाँ दादा जी, हमें बहुत मज़ा आया और हमने खेल-खेल में शरीर के अंगों के बारे में भी जाना अंग, ये क्या होता है? चुटकी, शरीर के अंगों का मतलब होता है तुम्हारे शरीर का कोई हिस्सा जैसे आख, कान, नाख ओ, अच्छा दादा जी, मैं समझ गई मेरे पैर, हाथ और ये पेट भी शरीर के ही अंग है पेट मेरा ये बोले मुझसे, खाना है कुछ स्वादिष्ट दादा जी, अब चलिए न, खाए कुछ स्वादिष्ट दोस्तो, कैसा लगा जादुई कबरा? हमने अपने शरीर के अंगों के बारे में जाना क्या आप भी अपने शरीर के अंगों के नाम और उनके काम बता सकते हैं? सोचकर अपनी परिवार और दोस्तो को बताएं बाई बाई दोस्तो